संजीवनी अस्पताल बाल एवं शिशु रोग, general surgery, plastic surgery, neuro surgery, नेत्र रोग, फिजियोथेरेपी, स्त्री एवं प्रसूति रोग, हृदय एवं शुगर रोग, हड्डी एवं जोड़ रोग, कार्डियोलॉजी, दंत रोग, इमरजेंसी चिकित्सक सुविधाओं में एक भरोसेमंद नाम है। आईसीयू।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama dot com. सिरसा में एक ऐसी वारदात का खुलासा हुआ है जो आपने आज तक टीवी पे देखी होगी, सीरियल में आपने कई बार देखी होगी, खास करके सावधान इंडिया और crimepatrol जैसे एपिसोड में आपने जरूर देखी होगी। ऐसी ही वारदात सिरसा में हुई और हैरान कर देने वाला ये वाक्य जो है वो सिरसा जिले के गांव चाडीवाल में सामने आया। और जब सामने आया तो पूरी तरह से जहां गांव हैरान हुआ वहीं पूरे जिला भी हैरान हो गया। हम आपको बता दें कि 12 साल पहले एक युवक ने, जो कि चाडेवाल गांव का रहने वाला था, उसने घर से भाग करके एक युवती से लव मैरिज की। परिजनों के डर से वो प्रोटेक्शन हाउस में भी रहे और युवक है जो कि वीटा मिल्क प्लांट में नौकरी करता था। शादी के बाद युवक है अपनी पत्नी के साथ वीटा मिल्क प्लांट के ही आसपास में रहने लग गया और कुछ दिनों बाद उसका दोस्त जो कि सिरसा जिले के ही गांव का रहने वाला था, वो भी चूंकि वीटा मिल्क प्लांट में ही नौकरी करता था, उसका उससे दोस्ताना था और वो उसके घर आने जाने लग गया। कहने को वो उसको अपना धर्म भाई कहता था, लेकिन जैसे ही उसने उसकी पत्नी को देखा तो दोनों में प्रेम प्रसंग हो गया और ये प्रेम प्रसंग इस कदर आगे बढ़ा कि दोनों में नाजायज संबंध भी हो गए। और उसके बाद जिस युवती ने प्रेम की खातिर अपने परिवार को छोड़ दिया, अब वो प्रेमी का साथ देने लगी और उसके बाद दोनों ने रच डाली एक ऐसी साजिश जिसको देख करके, जिसको सुन करके पूरे गांव के ही पांव के नीचे से जमीन खिसक गई। जी हां, हम आपको बता दें कि जो युवक जिसकी हम बात कर रहे थे, जो कि वीटा मिल्क प्लांट में था, जो कि जिसने घर से जो है भाग करके लव मैरिज की एक युवती से, उसी युवती ने उसकी हत्या कर डाली अपने प्रेमी के साथ मिलकर। और 15 दिन पहले जो है उसकी, आ, जो है, आ, गांव में उसका अंतिम संस्कार भी कर दिया। लेकिन अंतिम संस्कार के बाद जैसे ही, क्योंकि पत्नी के चेहरे पर किसी तरह की उदासी ना होना, पूरी पूरी रात वो मोबाइल से चैट करना, उसके परिजनों को ये शक हो गया कि आखिर माजरा क्या है, क्योंकि पति के मरने के बाद कोई भी पत्नी है वो इस तरह से जो है नहीं, आ, दिखेगी जिस तरह से वो युवती दिख रही थी। और एक दिन जब मृतक युवक के भाई ने अपनी भाभी का मोबाइल चेक किया तो वो भी हैरान रह गया। उसमें काफ़ी इस तरह की चैट थी जिसमें जो युवक था, जो कि उसका प्रेमी था या उसके भाई का दोस्त था, वो उससे जो है बातचीत करता था और उसने उस मर्डर को लेकर के भी आपस में कुछ बातचीत हुई थी। उसके बाद मृतक युवक का भाई है वो सिरसा के एसपी से मिलता है और ये पूरी कहानी उनको बता देता है। सिरसा एसपी ने इस पूरे मामले को गंभीरता से लिया और एक डीएसपी की ड्यूटी लगा दी कि इस पूरे मामले की जांच है वो की जाए। डीएसपी ने जब उस युवती से जाकर के पूछताछ की तो उस युवती ने सब कुछ सच सच उगल दिया। कहानी वाकई ही पूरी तरह से फिल्मी है। उस युवती ने बताया कि उसने अपने प्रेमी के साथ मिलकर के अपने पति की हत्या करवाई है। फिलहाल जो पत्नी है उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, उसे जेल भेज दिया गया है और पुलिस उसके प्रेमी और उसके एक दोस्त उनकी तलाश में छापेमारी कर रही है। अब ये पूरा वाक्य हम आपको समझाते हैं कि पत्नी ने अपने पति को रास्ते से हटाने के लिए प्रेमी के साथ मिलकर के ये साजिश रची थी कि उसकी हत्या कर दी जाए। 4 सितंबर की बात है जब उस पत्नी ने अपने पति को कहा कि वो गोगामेड़ी में जाकर के धोख लगा करके आए और उसको बाइक पे गोगामेड़ी से, अ, गोगामेड़ी के लिए निकाल दिया। गांव ढुकड़ा के पास उसके बाइक से किसी अज्ञात कार से एक्सीडेंट करवाया गया। हालांकि उस एक्सीडेंट में जो युवक है वो बच गया, लेकिन चोटिल हो गया था। उसे हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया। उसके बाद उसे हॉस्पिटल से घर भी भेज दिया, छुट्टी उसको मिल गई थी। लेकिन पत्नी ये सोच रही थी कि उस हादसे में इसकी मौत क्यों नहीं हुई। कुछ दिनों बाद उसके बाद उसके प्रेमी से उनसे बातचीत हुई और उस अपने पति को पत्नी ने कुछ ऐसा खिला दिया, नशीली, अ, दवा उसको खिला दी, अ, नींद की गोलियां उसको खिला दी, जिससे वो बेहोश हो गया, बेचेत हो गया। आनन फानन में उसे फिर हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया। अब एक और व्यक्ति है वो इस सीन में आ जाता है जो कि, अ, प्रेमी था, प्रेमी का एक दोस्त जो कि एक सिरसा के निजी हॉस्पिटल में कंपाउंडर बताया जा रहा है। उन दोनों ने मिलकर के, यानी कि 3 लोग हो गए, तीनों ने मिलकर के, आ, किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में उसको जाकर के दाखिल करवा दिया। वहां जाकर के भी जब डॉक्टर ने ये कहा कि युवक की हालत ठीक है और खतरे से बाहर है, तो तीनों ने ये सोचा कि ये फिर बच गया है, तो उन्होंने जो आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने कुछ मिला करके उसको खिला दिया। उसके बाद वह इतने गंभीर रूप से बेहोश हो गया, जिसके बाद डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। जैसे ही ये बात गांव में पता चली तो हर कोई व्यक्ति हैरान था। किसी ने सोचा कि ह-, उसका हादसा हुआ था, एक्सीडेंट उसके साथ हुआ था, उसके बाद उसकी अचानक तबीयत बिगड़ी, हॉस्पिटल में ले गए, डॉक्टर बता रहा था कि तबीयत में लगातार सुधार है, लेकिन अचानक फिर उसकी तबीयत बिगड़ गई और उससे उसकी मौत हो गई। गांव में उसका अंतिम संस्कार कर दिया और जो प्रेमी था, यानी कि जो मृतक युवक है, उसका अपने आप को धर्म भाई कहता था, वो भी उसकी, अ, जो है अंतिम संस्कार में लिपट लिपट करके रो रहा था और ये कह रहा था कि भाई तू अचानक कहाँ चला गया, हमें सबको छोड़ के चला गया। यानी कि इस तरह का जो है ड्रामा ये किया जा रहा था जिससे किसी भी व्यक्ति को ये शक ना हो कि इस पूरे मर्डर मिस्ट्री में उसका भी हाथ है। लेकिन उसके बाद दिन बीतते गए, रस्म उठाला हो गया, लेकिन जब परिवार को ये शक हो गया कि, अ, मौत के बाद लगातार जो, अ, जो है मृतक की पत्नी थी, यानी कि, अ, वो लगातार चैट कर रही थी, लगातार उसके चेहरे पे किसी तरह की शिकन नहीं थी, उदासी नहीं थी, तो परिजनों को ये शक हो गया। जब परिजनों ने उससे पूछताछ की, परिजनों ने उसके मोबाइल खंगाला तो पूरा राज उसने उगल दिया और उसने ये धमकी भी दे डाली कि जिस तरह से इस युवक को मैंने मरवाया है उसी तरह से तुमको भी मरवा दूंगी। फिर ये मामला पुलिस के पास पहुंचता है। अब ये पूरा वाक्य सुनकर के आपको जरूर ये लगा होगा कि ऐसा पूरा मामला आपने या तो सावधान इंडिया में देखा है या crimepatrol में देखा है, लेकिन ये मामला सच है जो सिरसा जिले की एक घटना है। आगे क्या होता है इस पूरे मामले में, जो बाकी आरोपी है उसको लेकर के भी पुलिस है वो लगातार आरोपियों की तलाश में छापेमारी की जा रही है। अभी तक दो आरोपी और बताए जा रहे हैं और ये भी बताया जा रहा है कि जिस व्यक्ति ने एक्सीडेंट किया था चार सितंबर को, वो तीसरा करैक्टर हो सकता है या इन दोनों युवकों के अलावा कोई तीसरा व्यक्ति भी हो सकता है। पुलिस हर एंगल से इस पूरे मामले की जांच कर रही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिए कि इस पूरे प्रकरण को लेकर के आप क्या सोचते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।